इस स्टोरी की स्टार्टिंग में हम एक समुद्री लुटेरे को देखते हैं, जो एक हादसे में घायल होकर सोना बचाने में कामयाब हो गया होता है। तभी इसी दौरान हम दैत को देखते हैं, जो इस आदमी को ले जाने आता है। तभी ये आदमी दैत को देखकर डर के मारे बेहोश हो जाता है और दैत ये देखकर अपने वेपन से इस आदमी की मौत का टाइम देखता है, जिसमें इस आदमी के पास थोड़ा समय बचा होता है। तभी ये देखकर दैत खजाने के बॉक्स के ऊपर बैठ जाता है और फिर टाइम पास करने के लिए इस आदमी को हटाकर इस बॉक्स को खोलकर देखता है, जिसमें दैत को ढेर सारा सोना, हीरे, जवाहरात और एक सोने का कॉइन मिलता है, जिसको दैत पानी में दूर तक फेंक देता है। तभी ये देखकर यहाँ एक शार्क आती है, जिसे देखकर दैत को और मजा आता है और वो सारे सोने के सिक्के एक एक करके पानी में फेंकने लगता है। तभी इसी दौरान दैत को एक आइडिया आता है और वो शार्क को पकड़ने के लिए जाल में सोने का एक सिक्का फंसाकर शार्क की तरफ फेंकता है, जिससे शार्क उसमें फंस जाती है और दैत उसको छोटी मछली समझकर खींचने लगता है। तभी हम शार्क को देखते हैं जो अपने साथ दैत और इस आदमी को खींचकर ले जाती है। फिर इसके बाद हम दैत को देखते हैं जो सामने एक टापू को देखकर रस्सी छोड़ देता है, जिससे वो लोग एक पत्थर से टकरा जाते हैं। तभी हम इस आदमी को देखते हैं जो एक दुकान की तरफ गिरता है, जहां उसके गिरते ही उसको एक बियर मिलती है, जिसे देखकर वो खुश हो जाता है और अपने सोने का सिक्का अपने जेब में रख लेता है। तभी हम दैत को देखते हैं जो सोने के सिक्के और बॉक्स के साथ समुद्र में डूब जाता है। और इसी के साथ हमारी आज की ये स्टोरी भी यहीं पे एंड होती है।